अगर आपको अपने किसी भी बैंक का account number और IFSc code पता नहीं है तो कैसे आप paytm के माध्यम से account number और IFSc code पता लगा सकते हैं, इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखेंगे तभी इस प्रोसेस को समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले जो आपके बैंक में नंबर डला है उससे ही यहाँ पर paytm में लॉगिन करना पड़ेगा। जब उस नंबर से लॉगिन कर लेंगे, अगर आपने उसी नंबर से paytm बना रखा है तब आपको जो है सिंपल सा यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना होगा। तो प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक करना है। अब देखिए, अगर आप जो है उसी नंबर से अपना paytm चलाते हैं और आपने बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है पहले से, तो आप यहीं देख सकते हैं। लेकिन आपने बैंक अकाउंट ऐड न किया हो तब आप क्या करेंगे, तब आप जाएंगे ऐड अनदर बैंक अकाउंट और इस पर क्लिक कर देंगे। वो वाली बैंक सर्च करनी है जिसका आपको IFSC code और account number पता लगाना है। वो बैंक सेलेक्ट करके आप यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई करके यूपीआई पिन वगैरह यहाँ पर डाल देंगे। यूपीआई पिन नहीं डालेंगे तो भी एक बार ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको शो होने लगेगा। बिना यूपीआई आईडी के भी आप उसका जो account number देख पाएंगे। अब देखिए, मुझे जो है माना कि ये मैंने अकाउंट ऐड किया हुआ है, अब इसका मुझे जो बैंक अकाउंट देखना है। अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, बैक चला जाऊँगा। बैक जाने के बाद अब यहाँ पर हम जाएंगे बैलेंस एंड हिस्ट्री पर, इस पर सिंपल सा क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर हमने जो बैंक अकाउंट ऐड किया था जियो पेमेंट बैंक, ये शो हो रहा है। ऐसे ही किसी भी बैंक पर आप क्लिक करेंगे इसके ऊपर और यहाँ पे आएगा बैंक अकाउंट डिटेल, इस पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको आपका account number, IFSC code और ब्रांच यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। यहाँ से कॉपी अकाउंट डिटेल पर क्लिक करके कॉपी कर सकते हैं और यहाँ से शेयर अकाउंट डिटेल पर क्लिक करके किसी को शेयर भी कर सकते हैं।